हाय फ्रेंड्स, ये एक आपके लिए छोटा सा न्यूज़ अपडेट है, लेकिन शायद ये आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी हो सकता है, इसलिए मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। कुछ महीने पहले NSE ने एक सर्कुलर निकाला था। सर्कुलर का नंबर है sixty slash two zero two two, यानी 2022 का सर्कुलर नंबर 60। उसमें NSE ने ये बोला था कि अक्टूबर 2021 के बाद, अक्टूबर 2021 के बाद कोई भी ब्रोकर आप पे short margin penalty जिसे हम बोलते हैं या upfront margin penalty जिसे हम बोलते हैं, वो नहीं लगा सकता। अगर लगाया है तो अक्टूबर 2021 के बाद अगर कोई भी आपकी short margin penalty अगर लगाई है तो आपको वो ब्रोकर से refund लेना है और ब्रोकर आपको refund करेगा। तो ये देखिए, ये जो है, जब ये न्यूज़ आई थी उसके बाद मैंने Zerodha से मेरे दो तीन छोटी छोटी सी short margin penalty जो है वो लगी थी, तो मैंने Zerodha के पास एक सपोर्ट टिकट मैंने बनाया था और आज उस सपोर्ट टिकट का उन्होंने आंसर किया है और आज उन्होंने मुझे बताया है कि उन्होंने ये अमाउंट जो है वो refund कर दिया है। देखिए, हाँ, इन्होंने लिखा है, इन्होंने लिखा है dear camps, greeting from Zerodha, we have refunded the upfront margin penalty charge from October 2021 up to July 2022। जुलाई 2022 के बाद तो उन्होंने किसी को short margin penalty लगाया ही नहीं है, लेकिन अक्टूबर 2021 से लेकर और जुलाई आखिर तक उन्होंने लगाया है और वो refund उन्होंने कर दिया है। तो वो देखने के लिए मैं अगर अपने अकाउंट में मैं जाता हूँ, मैं अपने यहाँ कंसोल में जाता हूँ और कंसोल में अगर आप फंड्स में यहाँ पे स्टेटमेंट का जो सेक्शन है, आप स्टेटमेंट पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आपका रिवर्सल दिखाई देगा। देखिए ये जो है ये आपका reversal of upfront margin penalty. तो I think कुछ लोगों का Zerodha ने आज रिवर्सल किया है, क्योंकि जब मैंने इंसिडेंट बनाया था या सपोर्ट टिकट जब बनाया था तब उन्होंने बोला था कि उनका डिस्कशन चल रहा है अभी, उन लोगों ने शायद NSE के साथ brokers की बातचीत चल रही थी, लेकिन शायद आज उनका कुछ फाइनल रिजल्ट आया होगा या जो भी है, तो उन्होंने आज जो है वो upfront जो penalty लगी है, short margin penalty. Short margin penalty कब लगती है? जब किसी कारण से आप अपना पूरा जो कैश है वो यूज़ कर लेते हैं और जो margin की रिक्वायरमेंट है वो बढ़ जाती है, तो आपका margin नेगेटिव में चला जाता है, चाहे वो एक सेकंड के लिए, एक मिनट के लिए margin अगर नेगेटिव में चला जाता था तो ब्रोकर जो है वो हमको margin penalty लगा देते थे। तो NSE ने ये बोला कि ये इलीगल है, ये गलत है, NSE ने ऐसा लगाने के लिए नहीं बोला है, brokers की जरूरत है, मतलब उन्होंने brokers को बोला कि brokers को का जो जो अमाउंट है उनके पास वो नेगेटिव में नहीं जाना चाहिए, brokers ये penalty इंडिविजुअल्स पे नहीं लगा सकते, ये penalty उन्होंने ब्रोकर पे लगाई थी, तो ये ब्रोकर को भरनी है, हमको नहीं। तो वो हमसे लेके भरते थे, तो वो जो है वो मना हो गया है। तो अभी आप देख सकते हैं कि मेरे केस में यहाँ पे अड़तीस हज़ार छः सौ सत्तर रुपये के आसपास मुझे जो है वापस मिला है। आप भी एक बार अपना जो है यहाँ अकाउंट चेक कर लीजिए कि क्या आपके अकाउंट में भी इस तरह का जो है upfront margin penalty का रिवर्सल आया है और क्या पिछले इस एक साल में अक्टूबर 21 के बाद क्या आप पे penalty लगी है और आपको रिवर्सल नहीं आया है, तो एक सपोर्ट टिकट बनाइए। और ये सिर्फ Zerodha नहीं, ये कोई भी सारे के सारे जितने भी brokers हैं, चाहे Zerodha हो चाहे कोई भी सारे brokers हो, सबको आपको refund करना पड़ेगा। और ये देखिए ब्रोकर ने ईमानदारी से पूरा अमाउंट, मेरा इतना ही अमाउंट था, पूरा अमाउंट उन्होंने refund कर दिया है, short margin penalty जो लगी थी। तो आपका अगर refund नहीं आया है तो ये आपके लिए एक यूजफुल इन्फॉर्मेशन है। Please file for the refund by creating a support ticket. I hope video आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर हेल्पफुल रहा हो तो एक थम्स अप दीजिए। Bye bye.